नमस्कार दोस्तों, 6 अक्टूबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक अनाउंसमेंट है, आज का जो करंट अफेयर्स वाला video है वो विनीत सर रिकॉर्ड करेंगे। थोड़ा मुझे आज बहुत इमरजेंसी में काम है, इसलिए मैं सुबह में करंट अफेयर्स रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा हूँ, एडिटोरियल मैं आपको अवेलेबल करवा रहा हूँ। तो current affairs will be provided by Vineet sir today, आज और शायद कल। कल कोशिश करूंगा मैं बनाने की, बट दो दिन प्रोबेबली विनीत सर आपको करंट अफेयर्स देंगे, एडिटोरियल मैं दूंगा। दिन में देखिए, पिछले कुछ दिनों से जो स्टैटिक वीडियोस हैं वो कम हो गई हैं, वीडियोस की फ्रीक्वेंसी भी थोड़ी कम हो गई है। रीजन बीइंग थोड़ी सी टाइम की कमी हो गई है, कुछ और कमिटमेंट्स आ गए हैं, इसलिए हल्की सी वीडियो धीमी हो गई है। सतीश चंद्रा की वीडियोस भी थोड़ी धीमी धीमी आ रही, बट मैं इनको तेज करने की आगे आने वाले समय में कोशिश करूंगा। एक और इंस्पिरेशन से रिलेटेड, एक बच्चे के डाउट से रिलेटेड मैंने वीडियो बना रखी है, वो तो मैंने खैर दो दिन पहले ही बना दी थी, मैंने अपलोड नहीं की, तो वो मैं दिन में आज अवेलेबल करवा दूंगा, क्योंकि दिन में और कोई वीडियो नहीं आएगी। एक मेरी एडिटोरियल की है और एक विनीत सर की करंट अफेयर्स की आएगी। फिर हो सकता है शाम को वापस आके अगर मुझे समय मिला तो मैं डेफिनेटली एक वीडियो बनाऊंगा, तो प्लीज बेयर विद मी, तेजी से वीडियो आगे आनी शुरू होंगी। तो देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल डिस्कस करेंगे। एक तो आरबीआई के माइक्रो फाइनेंस से रिलेटेड एक आर्टिकल है यहाँ पे। एक्चुअली में जून 2021 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक consultative document on regulation of micro finance आया था। इसके बारे में मैंने 2 सितंबर 2021 के The Hindu editorial में भी बातचीत की थी। तो अगर आपने 2 सितंबर 2021 का The Hindu editorial नहीं देखा है तो एक बार देख लीजिए जाके। यहाँ पे कम से कम ये जो माइक्रो फाइनेंस का आर्टिकल था ना, gauging household income key for micro finance client, इससे आपको थोड़ा आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। तो आप डेफिनेटली एक बार ये 2 सितंबर 2021 वाला आर्टिकल देख लो। और आज के इस माइक्रो फाइनेंस आर्टिकल में एक या दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मैं डिस्कस करके आपको बता दूंगा। फिर ऑकस से रिलेटेड एक आर्टिकल है, काफी इसके बारे में बातचीत कर चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई पचास हजार का एक्स ग्रेशिया पेमेंट देना है। एनडीएमए ने यहाँ पे नोटिफिकेशन भी निकाल दिया है, तो वो फैमिलीज जिनके घर में कोविड की डेथ हुई उनको पचास हजार का कंपनसेशन दिया जाएगा। इसके रिस्पेक्ट में यहाँ का आर्टिकल है, तो इसको अलग से डिस्कस करने की जरूरत नहीं, मैंने सेपरेटली इसके ऊपर वीडियो बना रखी है। एक और देखिए, इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसने शुरुआत में प्रेडिक्शन दिया था कि हाँ भाई ओवरऑल जो हमारा लॉन्ग टर्म एवरेज है 88 सेंटीमीटर का प्रति साल की बारिश का, ऑलमोस्ट उतनी ही बारिश होगी, उससे थोड़ी ज्यादा होगी। लेकिन इस बार जो फाइनली साउथ वेस्ट मानसून से बारिश हुई है जून और सितंबर के बीच में, वो हुई है 87.4 सेंटीमीटर, मतलब बहुत ज्यादा कम नहीं हुई है ओवरऑल लॉन्ग टर्म एवरेज से, बट पॉजिटिव नहीं, हल्की सी निगेटिव आप कह सकते हो। तो यहाँ पे क्या पैटर्न रहा है इस बार का बारिश का, क्यों अगस्त में एकदम से कम हो गई, सितंबर में एकदम से ज्यादा हो गई, ओवरऑल एवरेज अच्छा हो गया, लेकिन इस प्रकार की एरेटिक रेनफॉल हमारे एग्रीकल्चरल के लिए क्यों गड़बड़ है, इस बात के लिए यहाँ पे पॉइंट्स डिस्कस किए गए, इसको हम लोग देखेंगे। फिर भाई एक आर्टिकल और है the Met on the mat. देखिए, ये जो मेट्रोपॉलिटन पुलिस ऑफ लंदन है, ये इस समय पे बहुत ज्यादा न्यूज में है। रीजन बीइंग कि अभी क्या है कि वुमेन के अगेंस्ट जो क्राइम है ना लंदन में, वो थोड़े बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और कुछ दिन पहले तो ऐसा हुआ है कि एक लंदन का ही मेल पुलिस ऑफिसर, इसने कुछ फीमेल, एक फीमेल को जबरदस्ती शायद मार दिया, उसके साथ कुछ गलत किया। तो कुल मिला के एक वुमेन थी जिसका नाम था एवरार्ड, ठीक है, सारा एवरार्ड, ये 33 ईयर ओल्ड मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव थी। इनको यूके में मार दिया गया और मारने वाला एक पुलिस ऑफिसर था वेन कजन्स। इसका रेप भी किया गया इसका मारने से पहले। तो इसको लेके इस समय पे मेट्रोपॉलिटन पुलिस ऑफ लंदन को काफी क्रिटिसाइज किया जा रहा है और दुनिया भर की पुलिस में ऐसे कौन-कौन से इंसिडेंट्स हुए हैं इसकी बात की जा रही है। तो अब ये पर्टिकुलर इवेंट देखिए एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से इतना इंपॉर्टेंट है, जो कि इंडिया में भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट पुलिस को रिस्पॉन्सिबल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो पुलिस के कंडक्ट से रिलेटेड अगर आपके पास सवाल आता है तो एग्जाम्पल्स आप केवल इंडिया के इवेंट्स का नहीं देंगे, आप इंटरनेशनल इवेंट्स का एग्जाम्पल देंगे और वो इंटरनेशनल इवेंट्स इस आर्टिकल में डिस्कस किए गए। और फाइनल आर्टिकल जो कि मैं आपसे बात करूंगा वो ये है कि भैया चाइना में अगर इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो चाइना अपने हाईटेक सेक्टर को, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को, ठीक है, फाइव जी फोर जी को, इनको बड़ा सपोर्ट दे रहा है। लेकिन at the same point of time जो चाइनीज टेक कंपनीज हैं, जो चाइनीज सॉफ्टवेयर कंपनीज हैं, उनके पीछे पड़ गया है चाइना। चाइनीज सॉफ्टवेयर कंपनीज में आने वाला जो भी इन्वेस्टमेंट है वो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने इंटेंशनली रोक दिया है। क्यों रोक दिया है उसको देखेंगे, और ये इंडिया के लिए कैसे फायदेमंद हो सकता है इसको देखेंगे। तो ये चार आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। उससे पहले अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं वो किसने किसने ज्वाइन किया है। तो रागिनी सिंह ने हमको ज्वाइन किया, कुणाल गुप्ता ने हमको ज्वाइन किया। कुणाल गुप्ता का ये eighth month as a member, welcome back Kunal Gupta, thank you so so much for joining again. इतना लंबा time as a member, it's specifically very very helpful, so thank you so much again Kunal. Ankita Kumari, second month as a member, welcome back Ankita, thank you so much for joining. Sejal Sharma Vaksh ने हमको ज्वाइन किया है, आशुतोष प्रियदर्शी ने हमको ज्वाइन किया है, पंकज कुमार ने हमको ज्वाइन किया। पंकज कुमार का ये second month as a member, welcome back Pankaj, thank you so much for joining. Then Harshada Deokate ने हमको ज्वाइन किया है, एडवोकेट सिद्धार्थ वर्मा ने हमको ज्वाइन किया है। देन पल्लवी कश्यप ने हमको ज्वाइन किया। पल्लवी कश्यप का ये second month as a member, welcome back Pallavi. Then Manoj Chakraborty ने हमको ज्वाइन किया है, अवंतिका त्रिपाठी ने हमको ज्वाइन किया। अवंतिका त्रिपाठी का ये third month as a member, welcome back Avantika, thank you so much for joining. Ayush Sajwan ने हमको ज्वाइन किया है, मनोविराज सिंह ने हमको ज्वाइन किया। मनोविराज सिंह का ये second month as a member, welcome back Manoviraj.
अच्छा देखिए, कुछ लोगों का नाम अभी यहाँ पे नहीं आ रहा है, रीजन बीइंग कि अभी यूट्यूब ने इसको यहाँ पे अपडेट नहीं किया, जैसे वो नाम अपडेट हो जाएंगे वो मैं नाम यहाँ पे टेकअप कर लूंगा। तो अगर आपका नाम अभी नहीं आया, मोस्ट प्रॉब्ली यूट्यूब ने यहाँ पे इसको अपडेट नहीं किया। तो Manoviraj Singh second month as a member, welcome back Manoviraj, thank you so much for joining. Ayush Sajwan, Avantika Tripathi third month as a member, welcome back Avantika, thank you so so much for joining. Manoj Chakravarti, Pallavi Kashyap second month as a member, thank you Pallavi, welcome back. Advocate Siddharth Verma, Harshada Diyokate, Pankaj Kumar second month as a member, welcome back Pankaj, thank you so much for joining. Ashutosh Priyadarshi, then Sejal Sharma Vaksh, Ankita Kumari second month as a member, Kunal Gupta special thanks to you, 8 months as a member, thank you for the consistent support, and Ragini Singh, thank you all guys and girls for joining, thank you so much for your consistent support. चलिए भाई शुरुआत करते हैं the Met on the mat, मतलब कि जो लंदन की मेट्रोपॉलिटन पुलिस है इसको जबरदस्त तरीके से यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है, मतलब इनको प्लेटफॉर्म पे लाके 10 लोग सुना रहे हैं। तो रॉन्ग रीजन से मेट्रोपॉलिटन पुलिस ऑफ लंदन इस समय पे न्यूज में है। रिसेंटली एक टीचर है जिनका नाम है सबीना नेसा, 28 साल की थी, ये साउथ ईस्ट लंदन से चल के जा रही थी एक पार्क से, अपनी फ्रेंड से शायद मिलने जा रही थी पब में, इनको शायद किडनैप किया गया और मार दिया गया। ओवरऑल एक अल्बेनियन मेल गैराज वर्कर है जिसके ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है। अभी के लिए पुलिस इस इंसिडेंट को रोक नहीं पाई है और जो क्रिमिनल है he is on the loose. तो ऑब्वियस सी बात है मेट्रोपॉलिटन पुलिस ऑफ लंदन के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। फिर भाई आप देखोगे कि मार्च 2021 में सैरा एवर्ड नाम की एक 33 ईयर ओल्ड मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव थी, इनकी भी मृत्यु हो गई थी। और अगर आप देखो तो 81 वुमेन लगभग यूके में अभी तक किल्ड हो गई हैं पिछले कुछ दिनों में, मतलब आप कह सकते हो पिछले एक साल में, और जहां पे सस्पेक्ट्स हैं मेन। और सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि इसका क्या मतलब, इसका मतलब ये है कि women in London are not safe, खासकर तब जब लंदन की जो पुलिस कमिश्नर है she is a woman, Dame Cressida Dick. तो सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि जो सारा एवर्ड नाम की 33 ओल्ड मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव थी, इनको मारने वाला एक Met police officer Wayne Couzens, Wayne Couzens ने हफ्ते तक इस पर्टिकुलर आप कह सकते हो इवेंट को प्लान किया। वेन कजन्स ने एवरेड को गलत तरीके से कोविड नाइनटीन रिस्ट्रिक्शंस वॉयलेट करने के लिए पहले तो अरेस्ट किया, उसको एक हार्ड हायर कार में जबरदस्ती बैठाया, दूर तक लेके गया, रेप किया, स्ट्रैंगल किया और उसकी बॉडी को जला दिया। This is a very heinous crime, very unfortunate, एक ऐसा बारबरिक क्राइम, और वो भी पुलिस ऑफिसर कर रहा है हफ्तों की प्लानिंग के बाद। तो अगर पुलिस ऑफिसर्स हफ्तों की प्लानिंग के बाद इस प्रकार के इवेंट्स करने लगेंगे तो कोई भी वुमेन यहाँ पे सेफ नहीं फील कर सकती। अब यहाँ पे एवरेड की बस इतनी ही गलती थी कि ये एक रैंडम टारगेट थी। देखिए इस प्रकार मतलब इनको टारगेट किया गया रैंडमली, ऐसा नहीं था कि किसी पर्टिकुलर वुमेन के पीछे भाग रहा था। हाँ, बट वुमेन के अगेंस्ट क्राइम करने के लिए हफ्तों से प्लानिंग कर रहा था, तो इस गाड़ी में लेके जाऊंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, कौन सी वुमेन होगी, तो वहां पे किस्मत खराब सारा एवरर्ड की हो गई। तो एज अ न्यूट्रल पर्सपेक्टिव यहाँ पे सारी वुमेन की सेफ्टी के पर्सपेक्टिव से लंदन पुलिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस प्रकार की चीजें ना हो, लेकिन यहाँ पे हो रही हैं। तो यहाँ पे ओवरऑल आप कह सकते हो कि लंदन के पुलिस की तो गलती है ही, साथ साथ जो इनके हायर ऑफिसर्स हैं इनकी भी यहाँ पे गलती है। ओके, चूंकि ये जो वेन कजन्स नाम का पुलिस ऑफिसर था ना, इसके पहले भी बहुत से इल्जाम लग चुके थे इसके ऊपर, पहले भी वेन कजन्स के ऊपर काफी एलिगेशंस लगे थे। तो ऐसे इंसान को पहली बात तो पुलिस में होना ही नहीं चाहिए था। इस डेस्पिकेबल बिहेवियर के बाद भी सीनियर ऑफिसर्स ने इसके खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं लिया, और यहां पे देखिए अब इसने क्या कर दिया। अब इंडियन कंटेक्स्ट में अगर आप देखोगे तो जो सबसे ट्रेजिक घटना हुई है हमारे देश में, तमिलनाडु में पिछले साल एक फादर और एक सन को सतम कुलम ने सिर्फ इसलिए अरेस्ट किया गया क्योंकि वो कोविड के मतलब लॉस को वायलेट करके दुकान खोल के बैठे थे। उनको पुलिस में लेके जाया गया, पुलिस में टॉर्चर किया गया, बाद में उनकी मृत्यु हो गई। और ऐसे इवेंट्स यूएस में भी देखने को मिले हैं। आपको पता ही है कि मई 2020 की वो घटना, जॉर्ज फ्लॉयड नाम का एक पर्सन यूएस में, he belong to the black black community, उसको तीन पुलिस ऑफिसर्स ने बिना पुलिस ने मार दिया। एक पुलिस ऑफिसर डेरेक शॉविन तो अपना घुटना लेके उसकी गर्दन पे बैठा रहा, तब तक दबा दिया जब तक वो मर नहीं गया। और वो पूरी वो वीडियो पूरी दुनिया में वायरल हुई थी। सोचिए पुलिस के अंदर इतनी हिम्मत है कि सामने वीडियो बन रही है और उसके बाद भी वो दबा रहा है। तो इस हद तक आप कह सकते हो कि यहाँ पे जो पुलिस है वो खतरनाक तरीके से ऑपरेट कर रही है। Police organisation in several parts of the world, इनको सिविलाइज्ड और लॉफुल बिहेवियर के लिए ट्रस्ट नहीं किया जाता है। बहुत सारे लोग पुलिस से डरते हैं। इनफैक्ट इंडिया के अंदर ही आपने देखा होगा कि बहुत से लोग पुलिस से डरते हैं, जल्दी वो लोग पुलिस के साथ डील नहीं करना चाहते हैं। यूपी बिहार में ये ट्रेंड ज्यादा देखने को मिलता है। दिल्ली में तो क्या है, लोग पढ़े लिखे हो गए दिल्ली मुंबई जैसी जगहों में, तो वो पुलिस से उतना नहीं डरते हैं, वो अपने राइट्स के बारे में पूछते हैं। बट आज भी अगर आप यूपी बिहार के सबर्बन पॉकेट्स में चले जाओगे तो वहां से लोग पुलिस से आज भी डरते हैं, ठीक है ना। एक नॉर्मल आदमी डर जाएगा, वो बोलेगा मुझे कौन बचाएगा, पुलिस वाले ने गलत इल्जाम लगा दिया, तो पढ़ा लिखा आदमी तो डरेगा नहीं। तो इस कंटेक्स्ट में भाई देखिए, जुडिशरी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में डिस्टॉर्शन हटाने की जरूरत है, ओवरऑल पुलिस को रिस्पॉन्सिबल बनाने की जरूरत है। और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने रिसेंटली बोला भी है कि भाई पुलिस कंडक्ट में जो मिसगिविंग्स हैं, एक्चुअली में देखिए, पहली बात तो एक ऐसा कल्चर आना चाहिए जहां पे पुलिस वाला भी काम करने में ना डरे, एट द सेम टाइम जो जनरल लोग हैं वो भी पुलिस वालों से ना डरें। लेकिन इस प्रकार के चेंज को लाने में डेकेड्स लग सकते हैं, एनलाइटेंड पुलिस को लाने में डेकेड लग सकते हैं। और इसमें सिर्फ पुलिस वालों को नहीं बदलना है, इसमें भाई हमारे पॉलिटिशियंस को भी बदलना है। कभी-कभी पुलिस का जो इस्तेमाल होता है ये पॉलिटिशियंस गलत प्रकार से करते हैं अपना पर्सनल वेंडेटा सॉल्व करने के लिए।
तो यहाँ पे अप्रोच अंदर से बदलने की जरूरत है, आपको अपना माइंडसेट बदलने की जरूरत है। केवल पुलिस टेक्नोलॉजी को अपग्रेड कर देना, जो पुलिस पेट्रोलिंग वाले लोग हैं उनकी बॉडी के ऊपर कैमरा लगा देना, पुलिस स्टेशन की वीडियो रिकॉर्डिंग कर देना, इससे चीजें सॉर्ट आउट नहीं होंगी। चीजें सॉर्ट आउट करने के लिए आपको अपना माइंडसेट बदलना पड़ेगा। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। और सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि वुमेन यहाँ पे एक इजी प्रे नजर आ रही है। लंदन की अगर बात देखी जाए तो women is a you know vulnerable target. और केवल लंदन में ही नहीं, आपको पता होना चाहिए कि तमिलनाडु के एक सीनियर ऑफिसर सेक्सुअल हरासमेंट का चार्ज झेल रहे हैं अगेंस्ट अ फीमेल कलीग। तो इस प्रकार की एक्टिविटीज अगर हमारे देश में होती रहेंगी या दुनिया भर में होती रहेंगी तो जो पुलिस वालों की इमेज है वो हमेशा गड़बड़ होगी। अब यहाँ पे जो मेट कमिश्नर है, लंदन की जो कमिश्नर है जो कि एक वुमेन है डिक, ये भी हार नहीं मान रही है, ये भी अपनी कुर्सी पर बैठी हुई है और चीजों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रही है। और ब्यूरोक्रेट से यही एक्सपेक्ट किया जाता है। देखिए, एक रिस्पॉन्सिबल ब्यूरोक्रेट से कल से कल आप भी आईएएस और आईपीएस बनोगे, जब इंपॉर्टेंट पोजीशन पे बैठोगे, कुछ भी गलत हो जाएगा ना तो आपको ये रिजाइन करने के बोलने लगेंगे लोग, जबकि आपकी उसमें कोई वजह भी नहीं होगी। तो इस कंटेक्स्ट में ये जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं उनको बड़े प्रेशर के अंदर काम करना पड़ता है, बट काम करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। यहाँ पे रिजाइन करने से तो देखो कुछ होने वाला है नहीं, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। हालाँकि दुनिया भर में जो कमिश्नर्स हैं उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे इनोवेशन भी किए हैं वुमेन और एल्डरली की ओवरऑल सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए। तो स्पीड और प्रोफेशनलिज्म यहाँ पे लाने की जरूरत है पुलिस में, और पुलिस को अकाउंटेबल करने के लिए लोगों का भी आपके साथ इनलाइटेंड होना जरूरी है। At the same point of time politicians का भी इनलाइटेनमेंट होना जरूरी है। पुलिस को यहाँ पे माइंडसेट बदलने की जरूरत है, पुलिस को अकाउंटेबल करने की जरूरत है, और जुडिशरी का भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल है। ये सब प्लेयर्स जब मिलकर काम करेंगे तब चीजें थोड़ी सॉर्ट आउट हो जाएंगी। video पे लाइक का बटन जरूर कर देना दोस्तों, अगर अब तक नहीं दबाया हो तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आपको मेंबर्स ओनली वीडियोस जल्दी ही मिलनी शुरू हो जाएंगी। मैंने एमसीक्यू से रिलेटेड जो पीपीटीज हैं वो बनवानी शुरू कर दी हैं, जल्दी ही अपलोड करके मैं मेंबर्स के लिए लाना शुरू कर दूंगा, मैं बता भी दूंगा आपको। Next, crackdown there hope here. जो सॉफ्टवेयर फर्म्स हैं चाइना की, जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में अगर मैं बात कर लूं टीसीएस की, इन्फोसिस की, तो इस प्रकार की जो आपकी फर्म्स है चाइना के अंदर, उसकी हालत बिगाड़ रखी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने। एक एंट ग्रुप करके एक कंपनी है चाइना के अंदर, ये एक्चुअली में अलीबाबा की फिनटेक आर्म थी, ठीक है, जो अलीबाबा का पेमेंट सिस्टम था उसकी जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी आर्म थी एंट ग्रुप, इसका पब्लिक ऑफरिंग निकलने वाला था आईपीओ। अब इसका आईपीओ से ऐसा सुनने में आ रहा था 37 बिलियन डॉलर्स आते इस एंट ग्रुप के पास, और इन 37 बिलियन डॉलर्स में ओवरऑल आप कह सकते हो कि ये एंट ग्रुप एक बहुत बड़ी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी बन सकती थी। कुल मिला के अलीबाबा की टोटल वैल्यूएशन 300 बिलियन डॉलर पहुंच सकता था, लेकिन ये सब कुछ रोक दिया चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने।
एक तो वजह इसकी ये बताई जा रही थी कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के इस समय के जो लीडर चल रहे हैं जी जिनपिंग, इनकी जैक मा से नहीं बन रही है। और जैक मा ने क्या किया कि रिसेंटली सरकार की पॉलिसी को क्रिटिसाइज कर दिया। और आप जानते हो कि चाइना में आप सरकार को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो, तो जैक मा ने भैया सरकार से यहाँ पे पंगा ले लिया। जैक मा ने बोल दिया कि भाई सरकार की जो टेक्नोलॉजी पॉलिसी है वो फ्लॉड है, इस टेक्नोलॉजी पॉलिसी के चलते चाइना टेक सेक्टर में आगे बढ़ नहीं पा रहा है। अब जैसे इस प्रकार की बातें बोली जैक मा ने, कुछ महीनों तक तो जैक मा नजर ही नहीं आए कि गए कहाँ। बाद में पता चला कि चलो जिंदा है, मतलब लोगों को तो ये डाउट था कि गायब तो नहीं हो गए कहीं, चाइना वालों ने गायब तो नहीं करवा दिया, बट बाद में पता चला फाइनली कि नहीं भाई जिंदा है, मरे वरे नहीं है। लेकिन इनके बिजनेस को एक लिमिट से ज्यादा ताकतवर नहीं होने दिया चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने। और उसके बाद हम ये देख रहे हैं कि चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जो भी ये टेक फर्म्स है ना, जो भी ये सॉफ्टवेयर फर्म्स है, इनके अगेंस्ट क्रैकडाउन कर रही है। तो एंटी मोनोपोली लॉ सूट्स लेके आ रही है, स्वीपिंग रेगुलेशंस लेके आ रही है, cyber security probes, algorithm rhythms, ठीक है। जितना भी टेक सेगमेंट है चाइना का, ranging from e commerce websites, search engines, ride sharing, food delivery apps, e learning portals, सबके ऊपर यहाँ पे क्लैम्प डाउन हो रहा है। और इसके चलते ये जो technological, online technological, financial technological type के जो फर्म्स है ना, इनमें 1.5 ट्रिलियन डॉलर्स तक का इन्वेस्टमेंट आ सकता था, लेकिन इस इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे रोक दिया है चाइना ने। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि देखिए, टेक फील्ड में चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी अपनी डोमिनेंस को मेंटेन करना चाहता है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Chinese obsessive efforts to ensure that no private entity gains enough data to be ever in a position to even remotely challenge Communist Party state-led dominance and no competing country gains access to citizens database through such unforeseen means drive much of this overhaul. India में गूगल जैसी कंपनीज हो गई, फेसबुक जैसी कंपनीज हो गई, पेटीएम जैसी कंपनीज हो गई, इन कंपनीज के पास क्या बड़ी चीज है? बड़ी चीज है सिटीजन्स का डाटा। चाइना में ये सिटीजन्स का डाटा केवल एक प्लेयर के पास मेजर बेसिस पे है, वो है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी। और चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को पता है कि जो डाटा है ना, ये डाटा है सोने की खान, और हम ये सोने की खान किसी को नहीं दे सकते। तो कोई भी ऐसी फाइनेंशियल टेक कंपनी जो कि इस प्रकार के डाटा के ऊपर कंट्रोल कर सकती है चाइना के अंदर, उसको यहाँ पे चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी रोक दे रही है। ओवरऑल कंज्यूमर टेक सेक्टर में, फाइनेंशियल टेक सेक्टर में चाइना ने कंपनीज को ऊपर उठने से रोक लिया है। लेकिन ये सिर्फ इन्हीं टेक कंपनीज में हो रहा है। अगर आप बात कर लो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की, हार्ड टेक सेक्टर की, जैसे फाइव जी, सिक्स जी के इंस्ट्रूमेंट्स को बनाना, सेमीकंडक्टर चिप्स को बनाना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज, बायोटेक्नोलॉजी से related, batteries, aviation, space tech, यहां पे चाइना की गवर्नमेंट अपने बिजनेसेस को बहुत सपोर्ट कर रही है। लेकिन जब बात आती है टेक्नोलॉजी की, डाटा की, वहां पे चाइना ने इस बात को इंश्योर किया है कि वो भी कोई भी प्राइवेट कंपनी एक लिमिट से ज्यादा ताकतवर ना हो पाए।
तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हार्ड इंडस्ट्री जैसे 5G, 6G, semiconductor chips, इसमें तो चाइना की जियोपॉलिटिकल जियो इकोनॉमिक गेन्स बढ़ेंगे, लेकिन टेक सेक्टर में चूँकि एक प्राइवेट कंपनी के पास चाइना के लोगों का डाटा जा रहा है और अगर किसी एक प्लेयर के पास लोगों का डाटा है तो भैया लॉन्ग टर्म में वो प्लेयर चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के अगेंस्ट कुछ उल्टा सीधा कर सकता है। इस चलते टेक सेक्टर को बढ़ने नहीं दे रहा है चाइना। लेकिन इसका एक फायदा है। फायदा क्या है कि आगे आने वाले समय में जो टेक्नोलॉजी के फील्ड में इन्वेस्टमेंट चाइना के अंदर जा रही थी वो कहीं और जाने लगेगी और कहीं और में इंडिया भी आता है। इंडिया में जो फाइनेंशियल टेक के जो स्टार्टअप्स हैं, इन्होंने first half of the year में 10.46 बिलियन डॉलर्स उठाए हैं मार्केट में। इंडिया के नंबर ऑफ यूनिकॉर्न्स, यूनिकॉर्न्स जिनकी वैल्यू एक बिलियन डॉलर से ज्यादा है, जिन स्टार्टअप्स की वैल्यू, वो 60 क्रॉस कर चुके हैं। ओके, और चाइनीज स्टॉक्स में जब पैसा नहीं लग रहा है, ओवरऑल क्रैकडाउन हो रहा है चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का, तो वो स्टॉक्स कहां पहुंचेंगे? इंडिया में पहुंचेंगे। इस समय पे इंडिया अगर किसी को कंपीट कर रहा है तो वो कर रहा है यूएस को। यूएस के स्टार्टअप इकोसिस्टम में भी इस प्रकार की टेक कंपनीज में बहुत से इन्वेस्टमेंट को बुलाने की कोशिश की जा रही है। हालाँकि यूएस इंडिया के थोड़ा आगे है, जो रिसर्च और डेवलपमेंट इन स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजी वाला सेगमेंट है वहाँ पे यूएसए इंडिया से काफी आगे है। बट रिसेंटली जो मोदी बाइडेन टॉक्स हुए हैं और क्वाड समिट हुई है यूएस में, वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल कोऑपरेशन की भी बात की गई है। अभी अगर हाई एंड टेक्निकल एक्सपर्टीज की बात की जाए तो यूएस को कंपीट करने वाली केवल एक कंट्री है, वो है चाइना। आगे आने वाले समय में मार्केट प्लेयर्स की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए ये इंडिया यूएस का जो टेक्निकल कोऑपरेशन का जो एग्रीमेंट है वो काफी इंपॉर्टेंट होगा। बेसिकली इस आर्टिकल का जो मेन क्रक्स है वो मेन क्रक्स ये है कि चाइना में जो आपकी टेक सेक्टर में इन्वेस्टमेंट जा रही थी, जिसको चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ने रोक दिया है, वो इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर आएगी और इससे हम लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स, 5G devices, इस प्रकार की चीजों को बना सकते हैं। अगर हम अपने आप को और स्ट्रांग करना चाहते हैं तो जो ताइवान के साथ हम लोग सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने की बात कर रहे हैं इंडिया की, चाइना की कंपनी आके इंडिया के अंदर सेमीकंडक्टर चिप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बनाएगी, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी जीत होगी इंडिया के लिए, बशर्ते कि चाइना एयर इनकर्जन्स कर करके कर करके ताइवान को इस हद तक मजबूर ना कर दे कि ताइवान अपनी इस डील को कैंसिल कर दे। चाइना कभी भी नहीं चाहेगा कि ताइवान की टेक्नोलॉजी इंडिया के अंदर आए। तो अगर इंडिया और ताइवान मिलकर इस प्रकार का सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इंडिया के अंदर लगा लेते हैं तो ये इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी जीत होगी। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही इस आर्टिकल के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं with a bang the IMD can improve, can further improve its models to forecast shortfall as well as excess rains. देखिए साउथ वेस्ट मानसून इंडिया में खत्म हो गया है और जून से सितंबर 2021 के बीच में जो टोटल बारिश हुई है वो हुई है 87.4 सेंटीमीटर। जो लॉन्ग टर्म हिस्टोरिकल एवरेज रहा है वो 88 सेंटीमीटर रहा है। तो जो शॉर्टफॉल है बारिश का वो केवल 0.7% है। ठीक है, तो आप कह सकते हो कि इतना ज्यादा शॉर्टफॉल नहीं है। अगर आप पिछले दो सालों के कंटेक्स्ट में यहाँ पे कंपैरिजन करते हो तो आप देख सकते हो कि लगातार तीन साल ऐसे रहे हैं जहाँ पे बारिश ठीक ठाक रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर 2020 की बात की जाए तो इंडिया में 109 परसेंट बारिश हुई of the long period average. 2019 की बात की जाए तो इंडिया में 110 percent of the long period average बारिश हुई और इस बार आप कह सकते हो कि ऑलमोस्ट 100 परसेंट बारिश हुई। तो 110 परसेंट, एक सौ नौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट, तो लगातार तीन साल ऐसे रहे हैं जहां पे बारिश इंडिया के अंदर अच्छी हुई है। और ऐसे लगातार तीन साल पिछली बार आए थे 1996, 1997, 1998 में। ज्यादातर जो इंडिया में बारिश हुई it was focused in South India, North East India और ईस्टर्न इंडिया में बारिश थोड़ी कम हुई है। और ओवरऑल ये बहुत लॉजिकल है क्योंकि देखिए नॉर्थ ईस्ट इंडिया वो पॉकेट है जहां पे नॉर्मल कर केसेस में बारिश ज्यादा होती है। तो नॉर्मल कर केसेस में बारिश ज्यादा होती है तो इस कंटेक्स्ट में आप देखोगे तो यहां पे बारिश थोड़ी कम हो गई क्योंकि बेस इफेक्ट ज्यादा है। एक और रीजन है, अगर आप देखें तो जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है उसको रिट्रीटिंग मानसून में भी बारिश मिलती है। अब आप बोलोगे रिट्रीटिंग मानसून क्या होता है, तो आप मेरी एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास की फिजिकल ज्योग्राफी की किताब देखिए जाके, या फिर रिट्रीटिंग मानसून मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मार दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। और रिट्रीटिंग मानसून वाली जो बारिश होती है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में वो अक्टूबर एंड के लगभग पे शुरू होगी, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब यह है कि अभी भी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में और बारिश का स्कोप है। तो ओवरऑल साल का जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया का एवरेज है वो तो कंप्लीट हो जाएगा। रही बात साउथ इंडिया जो कि हमेशा ही पानी में डेफिशिएंट रहता है, रेनफॉल डेफिशिएंट रहता है, वहां पे अच्छी बारिश हुई है। तो तीन साल अच्छी बारिश के बाद जो इंडिया के की रिजर्वायर्स हैं वो बढ़ गए हैं। एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये हो गई कि बारिश का पैटर्न बहुत इरेटिक था। कैसे इरेटिक था? तो देखिए हुआ ये, शुरुआत में जब पानी का बारिश का प्रोडक्शन किया इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने, तो इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बोला कि भाई बारिश ठीक ठाक होगी, कम नहीं होगी। लेकिन बात ये हुई कि जब अगस्त आया तो अगस्त में पानी बहुत कम बरसा। अगस्त में जब पानी कम बरसा ना, तब ऐसा लगा कि ओवरऑल रेनफॉल डेफिसिट हो जाएगी नौ परसेंट की, क्योंकि आप कह सकते हो कि अगस्त में पानी चौबीस परसेंट कम बरसा था। लेकिन बाद में जो सितंबर की रेनफॉल हुई ना, वो नॉर्मल से पैंतीस परसेंट ज्यादा हुई। वैसे देखा जाए तो सितंबर में सत्रह सेंटीमीटर की एवरेज रेनफॉल होती थी, इस बार ट्वेंटी टू पॉइंट नाइन सेंटीमीटर की हो गई। तो उसके चलते अगस्त के डाउनफॉल को सितंबर के एक्सेस ने कंपनसेट कर दिया और ओवरऑल जो बारिश थी वो यहां पे प्रॉपर हुई। तो इसके चलते इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट की जो प्रोडक्शन है वो प्रोडक्शन यहाँ पे थोड़ी अच्छी हो गई है। लेकिन एग्रीकल्चर के लिए इस प्रकार का पैटर्न सही नहीं है, क्योंकि एग्रीकल्चर में फार्मर्स के लिए इंपॉर्टेंट ये होता है कि सही समय पे पता चल जाए बारिश कब हो रही है, क्योंकि बारिश के पैटर्न के हिसाब से ही वो अपने क्रॉप्स लगाते हैं और क्रॉप्स क्या मतलब उगाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कॉटन, अभी कॉटन सीड लगाने के बाद उसको थोड़ी बारिश चाहिए, लेकिन कॉटन का पौधा जब ग्रो कर रहा होगा अगर उस समय पानी बरस जाएगा कॉटन का पौधा बेकार हो जाएगा।
तो भाई आपका जुलाई अगस्त, जून जुलाई अगस्त सितंबर, अभी अगस्त में पानी बरसा नहीं, सितंबर में एकदम से भड़बड़ा के पानी बरसने लगा, तो उस चलते बहुत सारे फार्मर्स को लगा कि कहीं फसल तबाह ना हो जाए। बहुत सारी फसल तबाह हुई भी है। बहरहाल ये भी बोला जा रहा है कि जून 2022 तक खरीफ क्रॉप से जो प्रोडक्शन है वो 150.5 मिलियन टन होगी, जो कि अब तक की आप कह सकते हो कि रिकॉर्ड क्रॉप आउटपुट होगा। 149.56 मिलियन टन जो कि पिछले साल किया गया था, इससे थोड़ा ज्यादा होगा। राइस, पल्सेस और ऑयल सीड्स में प्रोडक्शन ज्यादा होगा। ये ऑयल सीड्स का प्रोडक्शन और कुछ हद तक पल्सेस का प्रोडक्शन हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसकी इंडिया में अक्सर कर कमी पड़ जाती है। लेकिन अब ज्यादा प्रोडक्शन होगा तो सरकार से ज्यादा एक्सपेक्ट किया जाएगा कि भाई सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस के अंदर प्रोक्योरमेंट करे, तो इस तरीके की बातें यहाँ पे बता रखी गई हैं। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए यहाँ बोला गया डेफिनेटली इनका प्रोडक्शन सही पड़ा है, लेकिन अपने प्रोडक्शन को और इंप्रूव करने की जरूरत है, क्योंकि अगस्त का डाउनफॉल और सितंबर का एक्सेस अगर इस बात को भी प्रेडिक्ट किया जा सके फार्मर्स को काफी आसानी हो जाएगी। और अपने फाइनल आर्टिकल पहुंचते हैं, RBI micro finance proposals that are anti poor. देखिए यहां पे मैं आपको बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, बहुत छोटी सी बात बता रहा हूं जो मेन कंटेक्स्ट है इस पर्टिकुलर आर्टिकल का। देखिए जून 2021 में आरबीआई ने रिलीज किया था एक document, consultative document on regulation of micro finance. इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या था? To promote financial inclusion of the poor and competition among lenders. The likely impact of the recommendation is unfavourable to the poor. Actually में हुआ ये कि पहले जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस थे ना, उनके ऊपर पहले एक कैप लगाई गई थी कि भाई आप इससे ज्यादा इंटरेस्ट नहीं ले सकते पुअर को अगर लेंडिंग देते हो। देखिए माइक्रो फाइनेंस लेंडिंग में पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार, तीस हजार रुपए तक उधार उठाया जाता है। और माइक्रो फाइनेंस में जब उधार उठाया जाता है ना, तो कुछ कोलैटरल नहीं रखवाया जाता, क्योंकि कोलैटरल रखने के लिए किसानों के पास होता ही नहीं है। और माइक्रो फाइनेंस ज्यादातर केसेस में किसान तब उठाते हैं जब उनको पर्सनल जरूरत के लिए चीज चाहिए होती है, जैसे कि फॉर एग्जांपल उनके घर में बेसिक कंजम्पशन के लिए अपने भाई या बहन की शादी करनी है, बेटे की शादी करनी है, तो इस तरीके की चीजों में माइक्रो फाइनेंस के अंदर लोन उठाया जाता है। तो अब क्या बोला गया है कि भाई देखिए जो कैप लगाई गई है इन माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के ऊपर, उस कैप को यहां पे हटा दिया गया है। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर सकते हैं। अभी कैप किस हिसाब से यहां पे लगाई गई, इसमें बहुत ज्यादा देखिए देखने की जरूरत नहीं। अभी असल में देखिए क्या बोला जा रहा है। The consultative document recommends that the current ceiling on the rate of interest charged by non-banking financial company, microfinance institutions or regulated private microfinance companies need to be done away with. तो जो अपर कैप लगा रखी है इन माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस के ऊपर कि भाई आप इससे ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर सकते अपने माइक्रो फाइनेंस लोन के ऊपर, ये कैप हटा दी गई है और इस कैप को हटाने को यहां पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है। अभी कैप कितनी थी पहले, तो करंट गाइडलाइंस के हिसाब से जो maximum rate interest rate charge कर सकती है एनबीएफसीआई वो कितना है? Cost of fund plus a margin of Ten percent for the larger MFI and twelve percent for other. ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ फंड प्लस बड़े एमएफआई दस परसेंट का मार्जिन रख सकते हैं, बाकी एमएफआई बारह परसेंट का मार्जिन रख सकते हैं। या फिर जो एवरेज बेस रेट है आपका फाइव लार्जेस्ट कॉमर्शियल बैंक्स का, उस बेस रेट्स का 2.75 परसेंट कर दो, मतलब 2.75 टाइम्स कर दो, तो इतना इंटरेस्ट रेट आप चार्ज कर सकते हो। अब ये एवरेज बेस रेट था 7.98 परसेंट। जब आप माइक्रो फाइनेंस की वेबसाइट पे गए तब देखा कि भाई जो ओवरऑल माइक्रो फाइनेंस के लिए इंटरेस्ट चार्ज किया जा रहा है वो है 22 से 26 परसेंट। लेकिन अब प्रॉब्लम है यहाँ पे, ये इंटरेस्ट बहुत ज्यादा है। क्यों बहुत ज्यादा है? क्योंकि देखिए, अगर आप बाकी लोन्स को कंपेयर करो, फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी primary agriculture cooperative credit society से जाके क्रॉप लोन लेते हो तमिलनाडु के अंदर, तो आपको ऑलमोस्ट निल या जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट देना है। जब आप किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू लोन लेते हो जाके बैंकों से, तब आपको लोन देना पड़ता है चार परसेंट का। वैसे तो वहां पे इंटरेस्ट नौ परसेंट है, लेकिन इंटरेस्ट सबवेंशन मिल जाता है पांच परसेंट का, तो चार परसेंट ही लोन देना पड़ता है अगर आप बारह महीने में चुका दे रहे हो तो। ओके, अगर आप शेड्यूल्ड कॉमर्शियल बैंक से लोन लेने जाओगे तो नौ से बारह परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा। और वहीं पे जब आप एनबीएफसी का लोन लेने जाते हो तब आपको इंटरेस्ट पड़ता है बाईस से छब्बीस परसेंट का, और उसको भी यहाँ पे आपने डीरेगुलेट कर दिया। जरूरत यहाँ पे ये थी कि माइक्रो फाइनेंस के लिए और पब्लिक सेक्टर बैंक्स को बोला जाए कि भाई मेजर स्केल पे माइक्रो फाइनेंस दो, और यहाँ पे तो माइक्रो फाइनेंस की अपॉर्चुनिटीज को और मुश्किल किया जा रहा है। बाईस से छब्बीस परसेंट जो इंटरेस्ट रेट चल रहा है आप उसको और बढ़ाने की कोशिश कर रहे हो, तो this is not a step in the right direction. बस यही छोटी सी बात इस आर्टिकल में बताई गई है और इतना ही मैंने आपको यहाँ पे बताया। बाकी तो यहाँ पे बतेरी कहानी बता रखी है, इसको देखो आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो thank you for watching friends, आज का इतना ही editorial Discussion है। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल वहां पे जानने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए, कमेंट करके video को एंगेजमेंट को बढ़ाइए ताकि यूट्यूब ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करे। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।